सियासी दल जनता को लुभाने के लिए जमकर कोशिशें कर रहे हैं। सभी राजनीतिक पार्टियां जमकर रैलियां कर रही हैं। वहीं Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने नागपुर में सभा को संबोधित किया। इस बीच मल्लिकार्जुन खड़गे ने लोकसभा चुनाव की लड़ाई को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। रविवार को Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे नागपुर पहुंचे, जहां उन्होंने Congress के उम्मीदवार विकास ठाकरे के समर्थन में एक चुनावी रैली को संबोधित किया। नागपुर में चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि 2024 का लोकसभा चुनाव प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ नहीं है, बल्कि ये मनुवादी विचारधारा के खिलाफ लड़ाई है। इस दौरान उन्होंने बाबा साहेब का जिक्र किया। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि ठाकरे कोई हाई प्रोफाइल वाले उम्मीदवार नहीं है, वे एक जमीनी कार्यकर्ता हैं। उन्हें मनुवादी विचारधाराओं को हराने के लिए चुना गया है। बता दें कि ठाकरे को Congress ने केंद्रीय मंत्री Nitin Gadkari के खिलाफ चुनाव मैदान में उतारा है। खड़गे ने अपने संबोधन में कहा कि उनकी पार्टी संविधान को बचाने के लिए चुनावी मैदान में है। अगर आरएसएस भाजपा जीतती है तो भविष्य में कोई चुनाव नहीं होगा, वह संविधान को खत्म कर देंगे। Congress बाबा साहेब अंबेडकर के संविधान को बचाने के लिए लड़ रही है, जो 140 करोड़ भारतीयों के अधिकारों की रक्षा करते हैं। उन्होंने कहा कि Congress ने देश की आजादी के लिए काम किया, लेकिन अब मोदी पूछते हैं कि पार्टी ने पिछले 70 सालों में क्या किया। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने स्वतंत्रता संग्राम के दौरान कुछ नहीं किया, लेकिन अब वे राम मंदिर और बाबा साहेब अंबेडकर के नाम पर वोट मांगने आते हैं। अंबेडकर की तस्वीर तो छोड़िए, इन लोगों ने अपने कार्यालयों में राष्ट्रीय ध्वज तक नहीं लगाया। Congress अध्यक्ष ने कहा कि मोदी विपक्ष को भ्रष्ट कहते हैं, लेकिन उनकी पार्टी दागी नेताओं को शामिल करती है। bjp एक ऐसी लॉन्ड्री है जहां भ्रष्टों को मोदी शामिल करती है और अमित शाह उन्हें धोने के लिए डालते हैं और गडकरी उन्हें क्लीन चिट दे देते हैं। dblive ki report.